तो कल शाम को हम सबको लगी थी ज़ोरों की भूख और किचन में देखा तो सूजी पड़ी थी और थोड़े से वेजिटेबल्स पड़े थे। तो मैंने फटाफट से सूजी ले ली और डाल दी एक बोल में और फिर मैंने इसमें डाल दिया फ्रेश दही और जो सूजी और दही था इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और फिर मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा थोड़ा करके पानी और यहाँ पे मैंने बना लिया एक थिक बैटर और फिर मैंने इसको रख दिया रेस्ट पे 10-15 मिनट के लिए ताकि जो सूजी है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और तब तक मैंने थोड़े से वेजिटेबल्स को ग्रेट कर लिया। तो मैंने ले ली लौकी, गाजर, फ्रेश मटर और थोड़े से प्याज। सारी चीज़ों को मैंने डाल दिया इस बैटर में। फिर मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा अदरक और मिर्ची। रूटीन मसाले डाल दिए जैसे हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर और नमक। और अच्छे से इसे मैंने मिक्स कर लिया। साइड पे मैंने एक बड़ा चम्मच भर के तेल गरम कर लिया और उस तेल में मैंने डाल दिया थोड़ी सी राई, जीरा, सफ़ेद तिल और कड़ी पत्ते और इस बढ़िया से तड़के को मैंने डाल दिया इस बैटर में और अच्छे से इसे मैंने मिक्स कर लिया। और फिर मिक्स करने के बाद मैंने इस बैटर को डिवाइड कर लिया दो हिस्सों में और एक हिस्से में मैंने डाल दिया इनो और अच्छे से मैंने इसे फेंट लिया ताकि ये जो बैटर है एकदम फ्रॉथी हो जाए। इसके ऊपर मैंने डाल दिया थोड़ा सा नींबू का रस ताकि जो इनो है वो अच्छे से एक्टिवेट हो जाए और अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया। और दूसरी साइड पे मैंने रख दिया एक नॉन स्टिक पैन। तो मैंने छोटा वाला पैन लिया है और इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा तेल, राई, जीरा, सफ़ेद तिल और थोड़े से कड़ी पत्ते। और फिर मैंने इसमें डाल दिया जो बैटर बना के रखा था वो। और जो बैटर था उसको मैंने अच्छे से स्प्रेड कर लिया। और स्प्रेड करने के बाद मैंने लगा दिया ढक्कन और लो फ्लेम पे इस नाश्ते को मैंने पकने दिया कम से कम 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद मैंने चेक किया तो अच्छे से ये क्रिस्प हो चुका था एक साइड से। तो पैन को उल्टा करके मैंने इस नाश्ते को निकाल लिया और नीचे की साइड से भी मैंने इसे कुक कर लिया पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पे मेरा बढ़िया सा सूजी का जो नाश्ता था ये बनके तैयार था और मैंने इसे एंजॉय किया हरी चटनी के साथ। इसी तरह से जो दूसरा बैच था वो भी मैंने बना लिया। तो आप भी इस तरह से Instant Suji ka nashta ज़रूर से ट्राई करिएगा। Recipe पसंद आई है तो जल्दी से कमेंट में यमी टाइप कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, पेज को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। चलिए बाय बाय।